अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक हो गए। तो आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह हम लोग KMUCAT Test number 3 की डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सब लोगों से छोटी सी एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली आप सब लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप लोगों की तरफ से नाम होता है हमारे लिए मोटिवेशन होती है। सेकंड थिंग इज दैट आप सब लोग कोशिश करो कि वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखो, सो दैट आप लोगों से किसी भी किस्म का पॉइंट, किसी भी किस्म की इन्फॉर्मेशन जो है वो स्किप ना हो। So without any further delay हम लोग चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। अच्छा, वीडियो को फर्दर प्रोसीड करने से पहले आप लोगों को एक और पॉइंट भी बताता चलूँ, वो ये कि आप लोगों को ने जो है वो इस पेपर पर जो ऑप्शंस मार्क्ड हैं आप लोगों ने उन ऑप्शंस को कंसिडर नहीं करना, क्योंकि यहाँ पे जिस बंदे का पेपर है इसने मोस्टली एम सी क्यूज़ है वो गलत मार्क किए हुए हैं। जो ऑप्शंस मैं आप लोगों को बताऊँगा आप लोगों ने उनको कंसिडर करना है। प्रीवियस हम लोगों ने practice test sorry test number 1 और 2 की जो वीडियो अपलोड की थी KMUCAT की, तो उसमें मेजोरिटी स्टूडेंट्स क्या कर रहे थे कि वो जो पेपर पर मार्किंग हुई हुई थी तो वो उनको कंसिडर करके जो है वो कमेंट्स में हमें बता रहे थे कि आपने ये एम सी क्यू गलत बताया है, ये एम सी क्यू आपने गलत बताया है। सो लिहाजा आप लोगों ने जो पेपर पर मार्किंग है आप लोगों ने उन ऑप्शंस को कंसिडर नहीं करना, जो ऑप्शंस मैं आपको बताऊंगा आप लोगों ने उसको जो है वो कंसिडर करना है। ठीक है, सो हमारे पास एम सी क्यू नंबर 1 में कहता है कि Planck's constant has the dimension of, तो हमारे पास प्लैंक्स कांस्टेंट और एंगुलर मोमेंटम की डायमेंशन जो है वो सेम होती है। So option D is correct. अच्छा, स्पेशली फिजिक्स पोर्शन की अगर मैं बात करूँ तो हमारे पास फिजिक्स पोर्शन में ऑलमोस्ट जितने भी एम सी क्यूज़ थे 27 एम सी क्यूज़, ये तमाम वही M C Qs as it is repeat हुए थे जो कि हमने आप लोगों को प्रैक्टिस टेस्ट में जो है वो प्रैक्टिस करवाए थे। अब वो स्टूडेंट्स जिन्होंने प्रैक्टिस टेस्ट अच्छी तरह से सॉल्व किए थे उनको यहाँ पे काफ़ी अच्छा खासा एज मिल गया होगा यकीनन। नेक्स्ट एमसीक्यू नंबर 2 में कहता है कि body in equilibrium must have not. ठीक है, हमारे पास जो बॉडी इक्विलिब्रियम में होती है उसकी किनेटिक एनर्जी भी हो सकती है, उसकी मोमेंटम भी हो सकती है, उसकी वेलोसिटी भी हो सकती है, लेकिन उसकी एक्सेलरेशन जो है वो नहीं हो सकती। So option D is correct. Next MCQ number 3 में कहता है कि area under acceleration time graph, तो हमारे पास एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ के अंडर जो एरिया होता है वो चेंज इन वेलोसिटी को रिप्रेजेंट करता है। So option C is correct. Next MCQ number 4 में कहता है rocket motion in space is accordance to the law of conservation of, तो हमारे पास ये रॉकेट जो है, ठीक है, इसकी मोशन स्पेस के अंदर वो law of conservation of momentum की जो है वो एग्जांपल है। Option D is correct. Next MCQ number 5 में कहता है कि particle of the mass has momentum P, then its kinetic energy will be. तो सिंपल आप लोगों ने किनेटिक एनर्जी मोमेंटम का जो रिलेशन है, kinetic energy is equal to P square divided by two M, तो ये उस रिलेशन की बात कर रहा है। So option D is correct. Next MCQ number 6 में कहते हैं a helicopter of the mass this, कहते हैं कि rises vertically with the constant speed of 2 metre per second. कहते हैं कि what resultant force acts on the helicopter. तो इसमें आप लोग देख सकते हो उसने खुद खुद ही जो है वो क्लियर कर बताया कि हमारे पास जो मैग्नीट्यूड है और जो डायरेक्शन है हेलीकॉप्टर की वो कांस्टेंट है। अगर ये दोनों चीज़ें कांस्टेंट तो हमारे पास नेट फोर्स जो है वो ज़ीरो हो जाएगी। So option A is correct. Next MCQ number seven में कहता है कि if the mass of the body is made three times and the velocity becomes double then the kinetic energy will be. हमारे पास kinetic energy is equal to one over two m v square होता है। अब यहाँ पे आप लोगों को कहते हैं कि मैस को ट्रिपल कर दें, तो आप लोग मैस की जगह थ्री पुट कर लो और जो वेलोसिटी है, ठीक है, उसकी जगह टू पुट कर लो, लेकिन वेलोसिटी का स्केयर भी है, आप लोगों ने उस चीज़ को भी नोट करना है। सो टू का स्केयर हमारे पास फोर हो जाता है, फोर को आप लोग थ्री से मल्टीप्लाई करो तो हमारे पास कितना बनता है, ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा twelve. So option B is correct, twelve times. मैंने आप लोगों को पहले भी कहा था कि जो इस तरह के क्वेश्चन होते हैं उसमें आप लोगों ने कांस्टेंट वैल्यूज़ को जो है वो एलिमिनेट करना होता है या इग्नोर करना होता है, ठीक है। सो हम लोग वन ओवर टू को पहले ही इग्नोर कर लेंगे, जस्ट सिंपल हम लोग एम वी स्क्वेयर को कंसिडर करेंगे। नेक्स्ट एमसीक्यू नंबर एट में कहता है कि angle that a body traverses at the centre of the circle in two turns. अब देखो वो टू टर्न्स की बात कर रहा है तो बहुत आसान है हमारे पास। देखो हमारे पास एक टर्न में कितने रेडियंस होते हैं, टू पाई रेडियंस होते हैं, तो दो टर्न्स में कितने हो जाएंगे, दो टर्न्स हमारे पास फोर पाई रेडियन हो गए हो जाएंगे। तो हमारे पास ऑप्शन ए तो करेक्ट है, लेकिन आप लोगों ने ऑप्शन बी और सी को भी देखना है। देखो हमारे पास एक जो हमारे पास एक रेवोल्यूशन होता है उसमें थ्री सिक्सटी डिग्रीज होते हैं। अब ऑप्शन में या स्टेटमेंट में वो आप लोगों से जो है वो टू टर्न्स की बात कर रहा है। सो हमारे पास जो टू टर्न्स होंगी या टू रेवोल्यूशन होंगी वो सेवन ट्वेंटी हो जाएंगी। सो इसका मतलब है, मतलब है कि हमारे पास ऑप्शन बी भी करेक्ट है। और अगर आप लोग फोर पाई रेडियन को कंसिडर करके वहाँ पे जो है वो जस्ट सिंपल पाई की वैल्यू पुट कर लो, वो बन जाएगी four multiply three point one four, तो ये आप लोगों के पास ट्वेल्व पॉइंट सिक्स रेडियन जो है वो आ जाएगा। सो दिस मीन्स दैट ये आप लोगों के पास तीनों ऑप्शन जो है वो करेक्ट हैं। So option D is correct, all of the above. Next nine में कहते हैं कि circular disc of the mass m and radius r is rotating about its axis with the uniform speed v, तो its kinetic energy will be. हमारे पास जो सर्कुलर डिस्क होती है उसकी जो है वो काइनेटिक एनर्जी जो है वो हमेशा आप लोग अपने जहन में रखो कि वो one over four m v square के इक्वल होती है। Option C is correct in M C Q number nine. Next ten में कहते हैं कि time period of the communication satellite is. तो हमारे पास जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट सैटेलाइट्स होती हैं उसका टाइम पीरियड जो है वो ट्वेंटी फोर आवर्स होता है, ठीक है। Option D is correct. Eleventh में कहते हैं कि if the amplitude of the wave at the distance r from the point source is a, then amplitude at the distance two r will be. देखो हमारे पास आ, उसने एम्पलीट्यूड को डबल किया है, ठीक है। तो आप लोग हमेशा अपने जहन में रखो कि हमारे पास जो एम्पलीट्यूड होता है और जो डिस्टेंस होता है उनका आपस में डायरेक्ट रिलेशन होता है। अगर हम लोग डिस्टेंस को डबल करेंगे तो हमारे पास एम्पलीट्यूड भी डबल हो जाएगा। So option A is correct, ठीक है। डिस्टेंस को डबल किया तो हमारे पास एम्पलीट्यूड भी जो है वो ए से जो है वो टू ए हो गया, मतलब डबल हो गया। नेक्स्ट ट्वेल्थ में कहता है कि the ratio between the velocity of the sound in air at four A T M in that of three A T M will be, ठीक है। तो आप लोग हमेशा अपने जहन में रखो, मैंने आप लोगों को प्रैक्टिस टेस्ट में भी बार बार बताया था कि ये जो स्पीड ऑफ साउंड होती है वो प्रेशर पर डिपेंड नहीं करती। सो प्रेशर इंक्रीज़ हो डिक्रीज़ हो, ठीक है, उससे कोई उस साउंड पर फ़र्क नहीं पड़ता। सो हमारे पास option A is correct, one ratio one. Next 13 में कहते हैं कि device which can be used for the precise measurement of wavelength. ये बिल्कुल प्रैक्टिस टेस्ट नंबर 10 में आप लोगों को मैंने दिया था कि हम लोग जो है मिचेल्सन इंटरफेरोमीटर को यूज़ करते हैं for the precise measurement of wavelength, ठीक है। ऑलमोस्ट ये फिजिक्स के 27 के 27 एम सी क्यूज जो है वो प्रैक्टिस टेस्ट में आप लोगों को इंशाल्लाह मिल जाएंगे। नेक्स्ट एम सी क्यू नंबर 14 में कहता है कि which thermodynamic temperature is equal to 501.25 centigrade. तो इसके कन्वर्जन के लिए हमारे पास जो रिलेशन है वो इस तरह से है कि Kelvin scale reading is equal to Celsius scale reading plus 273। Just आप लोगों ने इस रीडिंग में 273 को ऐड करना है। अब अगर आप लोग जो है 501.25 में 273 को ऐड करो तो आप लोगों के पास जो है वो 774.25 केल्विन जो है वो आंसर आता है। अब ये वैल्यू जो है वो इन ऑप्शंस में मिसिंग है, ठीक है। अब जिसने ऑप्शन ए लगाया या सी लगाया, मुझे नहीं पता कि KMU जो है वो किस ऑप्शन को जो है वो करेक्ट करेगा, लेकिन इसका जो एग्जैक्ट ऑप्शन आता है, आंसर आता है वो 774.25 केल्विन आता है। नेक्स्ट एमसीक्यू नंबर 15 में कहता है a charge divided into two parts Q and Q minus Q and are separated by the distance of R. कहता है the force of repulsion between them will be maximum when. कहता है कि एक चार्ज है जिसको दो पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, एक Q और दूसरा Q माइनस Q। कहता है कि इन दोनों के दरमियान जो डिस्टेंस है वो R है। कहता है कि आप लोग बताओ कि इन दोनों चार्जेस के दरमियान फोर्स ऑफ रिपल्शन कब मैक्सिमम होगी, ठीक है। तो फोर्स ऑफ रिपल्शन जब स्मॉल q जो है वो q ओवर टू के इक्वल होगा तो इन दोनों चार्जेस के दरमियान फोर्स ऑफ रिपल्शन जो है वो मैक्सिमम होगी। ये आप लोग साथ में फिगर में जो है वो देख सकते हो, लाइक इसको सॉल्व कैसे करना है, ठीक है। So option B is correct. Next 16 में कहता है कि close surface contains equal and opposite charges, the net electric flux to the closed surface is. तो हमारे पास जो है वो इक्वल और ऑपोजिट चार्जेस हैं, तो जब भी इक्वल एंड ऑपोजिट चार्जेस जो है वो होता है तो हमारे पास नेट इलेक्ट्रिक फ्लक्स जो है वो किसी क्लोज सरफेस में वो ज़ीरो होता है। So option C is correct. 17 में कहता है कि wire of uniform cross sectional area A, length L and resistance R is cut into two equal parts या pieces, the resistivity of each piece will be. तो रेजिस्टिविटी जो है वो इन चीज़ों पर डिपेंड नहीं करती, ठीक है, क्रॉस सेक्शनल एरिया पर, रेजिस्टेंस पर, लेंथ पर, सो दैट इज़ वाई वो सेम ही रहेगी। Option A is correct. 18 में कहते हैं कि if the direction of the initial velocity of the charge particle is neither along nor perpendicular so that of the magnetic field then the orbit will be. तो अगर वो ना ही अलोंग हुआ और ना ही परपेंडिकुलर हुआ तो हमारे पास जो ऑर्बिट होगा वो हेलिकल ऑर्बिट होगा या हेलिकल पाथ जो है वो फॉलो करेगा वो charge particle. So option B is correct. 19 में कहते हैं कि an electron enters the magnetic field acting vertically downward with the velocity v from east. तो हमारे पास इलेक्ट्रॉन इज डिफ्लेक्टिंग अलोंग, ठीक है, तो हमारे पास इलेक्ट्रॉन जो है वो नॉर्थ साइड पर या नॉर्थ के अलोंग जो है वो डिफ्लेक्ट होगा। अगर जो है वो उसे हम लोग जो है वो इंटर करवाएं किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर vertically downward with the velocity v from east, ठीक है, तो वो नॉर्थ की तरफ जो है वो डिफ्लेक्ट होगा। Option A is correct. 20 में कहते हैं mechanical energy spent by the external agency is converted into electrical energy stored in the coil, this relates to, तो ये हमारे पास लेंज लॉ के जो है वो आ, उसके साथ रिलेट कर रहा है। So option C is correct. ये ऑलमोस्ट वही एमसीक्यू है जो आप लोगों को प्रैक्टिस टेस्ट में जो है वो प्रैक्टिस करवाए थे। नेक्स्ट 21 में कहते हैं conversion of alternating current to direct current, तो उसको हम लोग रेक्टिफिकेशन कहते हैं। Option B is correct. 22 में कहते हैं कि the speed of the moving particle increases then wavelength associated with it will, तो अगर जो है वो स्पीड जो है वो उसको हम लोग इंक्रीज़ करें तो हमारे पास वेवलेंथ जो है वो डिक्रीज़ होगी। इनवर्स रिलेशन है स्पीड और वेवलेंथ के दरमियान। Option B is correct. 23 में कहता है कि intensity of the X rays depends upon, तो हमारे पास इंटेंसिटी जो है वो एक्स रेज की वो करंट पर डिपेंड करती है। So option A is correct. Next 24 में कहते हैं कि laser beam can be sharply focused because, वो इसलिए जो है वो शार्पली फोकस्ड होती है क्योंकि वो हाईली डायरेक्शनल होती है। ये प्रीवियसली प्रैक्टिस टेस्ट नंबर 10 में जो है वो ये एमसीक्यू मैंने दिया हुआ था और ये ऊपर भी दो तीन एमसीक्यू से जो कि प्रैक्टिस टेस्ट नंबर 10 में थे। नेक्स्ट 25 में कहते हैं कि atomic mass unit in term of energy is nearly equals to, तो हमारे पास वो 931 मेगा इलेक्ट्रॉन वाट के इक्वल होती है। Option B is correct. Next 26 में कहते हैं activity of the radioactive element can be can be expressed in the unit of, तो उसको हम लोग क्यूरी में भी जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं और बेसिकुलर में भी जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं। So option D is correct. MCQ number 27 में कहता है कि uranium 273 decay the thorium 234 by the process of, तो वो अल्फा रेडिएशन के प्रोसेस से जो है वो डिके होता है। Option C is correct. Next MCQ number 28 में कहता है कि which one of the following organelle is responsible for the cellular respiration, तो सेलुलर रेस्पिरेशन के लिए जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो रिस्पॉन्सिबल होती है। Option C is correct. 29 में कहता है कि what is the term for the process by which plants convert light energy into chemical energy, तो उस प्रोसेस को हम लोग फोटोसिंथेसिस कहते हैं। Option A is correct. 30 में कहता है कि which one of the following is not the function of liver, देखो लिवर जो है वो डिटॉक्सिफिकेशन भी करता है, प्रोटीन सिंथेसिस भी करता है और ग्लाइकोजन को स्टोर भी करता है, डाइजेशन भी करता है, लेकिन डाइजेशन जो है वो डायरेक्टली जो है वो उसमें इन्वॉल्व नहीं होता डाइजेशन में, ठीक है। मतलब लिवर जो है वो डिफरेंट किस्म के बाइल जूसेस और वो चीज़ें सिक्रीट करते हैं, फिर वो आगे जाकर डाइजेशन में हेल्प करती हैं, ठीक है, लेकिन डायरेक्टली जो है वो इन्वॉल्व नहीं होता लिवर डाइजेशन में। So that is why option C is correct. 31 में कहते हैं कि in humans which type of the blood vessels carry the oxygenated blood away from the heart, तो हमारे पास जो आर्टरीज होती हैं वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को जो है वो अवे फ्रॉम द हार्ट जो है वो लेकर जाती है। Option B is correct. 32 में कहता है कि which hormone is responsible for regulating the blood sugar level in in human body. तो इंसुलिन जो है वो ब्लड शुगर को जो है वो मेंटेन करता है ह्यूमन बॉडी में। Option A is correct. 33 में कहते हैं कि what is the largest organ in the human body. तो स्किन जो है वो लार्जेस्ट ऑर्गन है ह्यूमन बॉडी में। Option C is correct. 34 में कहता है कि which one of the following is a sex linked genetic disorder. तुम्हारे पास जो हीमोफीलिया जो है वो ये सेक्स लिंक्ड जेनेटिक डिसऑर्डर होता है। Option C is correct. 35 में कहता है कि which process involves the movement of the molecules from an area of the higher concentration to the area of the lower concentration and does not require the energy. तो डिफ्यूजन को हम लोग जो है वो पैसिव ट्रांसपोर्ट भी कहते हैं, और पैसिव ट्रांसपोर्ट में हमारे पास क्या होता है कि मॉलिक्यूल्स जो है मूव करते हैं हायर कंसंट्रेशन से लोअर कंसंट्रेशन की तरफ विदाउट द एक्सपेंडिचर का expenditure of energy. Option C is correct. Next 36 में कहता है कि which part of plants primarily carried out the photosynthesis. तो फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस जो है वो लीव्स में हो रहा होता है। Option C is correct. Next 37 में कहते हैं कि what is the functional unit of nervous system. तो हमारे पास जो न्यूरॉन्स होते हैं ये फंक्शनल और स्ट्रक्चर यूनिट होते हैं नर्वस सिस्टम के। So option A is correct. 38 में कहते हैं कि which one of the following is not a type of muscles in the human body. तो ह्यूमन बॉडी में हमारे पास स्मूथ मसल्स होती हैं, स्केलेटल मसल्स होती हैं, कार्डिक मसल्स होती हैं, कार्टिलेजिनियस मसल्स नहीं होती। So option D is correct. 39 में कहते हैं कि what is the primary function of red blood cells. तो रेड ब्लड सेल्स का हमारे पास जो प्राइमरी फंक्शन है वो ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करता है, 97% ऑफ ऑक्सीजन को जो है वो ट्रांसपोर्ट करता है। Option A is correct. Next 40 में कहते हैं कि which type of cell division results in the production of gametes, sperms and egg cells. तो हमारे पास मियोसिस जो है वो इसमें गैमीट्स फॉर्मेशन होती है। Option B is correct. Next 41 में कहता है what is the smallest bone in the human body. तो हमारे पास जो स्टेप्स है जो कि ईयर में होती है ये स्मॉलेस्ट बोन होती है। Option C is correct. Next MCQ number 42 में कहता है कि in in which part of digestive system does the majority of the nutrients absorption occur. हमारे पास जो मेजोरिटी ऑफ न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाकर एब्जॉर्ब हो जाते हैं। Option B is correct. Next MCQ number 43 में कहता है कि which one of the following is a viral disease that primarily affect the immune system. तो हमारे पास एड्स जो है वो acquired immune deficiency virus name से इंडिकेट कर रहा है, ये इम्यून सिस्टम को जो है वो अफेक्ट करता है। Option C is correct. 44th में कहता है कि which one of the following is responsible for the formation of antibodies in response to an infection. तो हमारे पास एंटीबॉडीज जो है वो बी सेल्स प्रोड्यूस करते हैं। Option B is correct. 45 में कहता है कि what is the function of cerebellum in the brain. तो सेरिब्लम जो है हमारे पास ये एक तो मसल्स के वॉलेंट्री मूवमेंट्स को कंट्रोल करता है ये पार्ट, और बैलेंस को भी जो है वो मेंटेन करता है। So option B is correct. 46 में कहता है कि what is the role of white blood cells in the immune system. तो वाइट ब्लड सेल जो है वो फैगोसाइटोसिस के प्रोसेस में इन्वॉल्व होता है। Option B is correct. ठीक है, ब्लड क्लॉटिंग ये इसके लिए प्लेटलेट्स होती हैं। ठीक है, So option B is correct. 47 में कहता है कि which part of the cell is responsible for the protein synthesis. तो राइबोसोम्स जो है वो प्रोटीन सिंथेसिस में जो है वो इन्वॉल्व होते हैं। Option B is correct. 48 में कहता है कि which one of the following is responsible for the breakdown of the fatty acids and detoxification of the alcohols in the liver. तो पेरोक्सिसोम्स जो है वो ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं for the breakdown of the fatty acids and detoxification of the alcohol in the liver. Option A is correct. 49 में कहता है कि which one of the following is an example of autotrophic organisms. तो एल्गी जो है वो ये ऑटोट्रॉफिक होते हैं, ये अपना फूड खुद प्रिपेयर करते हैं, ठीक है, इनमें क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है। Option C is correct. 50 में कहता है कि which enzyme is responsible for breaking down starch into maltase in the human digestive system. तो हमारे पास जो एमाइलेज होता है वो स्टार्च को मल्टेज में जो है वो या मल्टोज में कन्वर्ट कर देता है। Option C is correct. 51 में कहता है कि which part of the brain is responsible for the for regulating the basic bodily function such as breathing and heart rate. और ब्रीथिंग और हार्ट रेट जो है वो मेडुला ऑब्लोंगेटा जो है वो कंट्रोल कर रहा होता है। Option C is correct. 52 में कहते हैं कि what is the term for the process by which an organism develops from a single cell into a multicellular organism. तो इस प्रोसेस को जो है वो डेवलपमेंट कहते हैं। Option C is correct. 53 में कहते हैं कि which one of the following is a condition characterized by the loss of bone density and increased risk of fracture. तो हमारे पास जो ऑस्टियोपोरोसिस होता है इसमें बोन डेंसिटी जो है वो लॉस हो जाती है और इसमें चांस होता है फ्रैक्चर का। Option A is correct. 54 में कहते हैं कि which one of the following is a viral disease that affects the respiratory system and is caused by the S A R S C O V two virus. तो एस ए आर एस ये जो है बेसिकली एक सीवियर एक्यूट रिस्पायरेटरी जो है वो सिस्टम है, ठीक है, जो कोविड नाइन्टीन जो है वो जिसने कॉज किया था। Option C is correct. MCQ number 55 में कहता है कि which molecule carries the genetic information in cell and is responsible for the transmission of traits from one generation to next. तो जो डीएनए होता है इसमें जेनेटिक इन्फॉर्मेशन जो है वो स्टोर्ड होती है, ठीक है, और इसी डीएनए की वजह से वो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन जो है वो ट्रांसफ़र होती है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, ठीक है। Option A is correct. 56 में कहता है कि which one of the following is responsible for the maintaining the cell shape and structure of animal cell. तो सेल शेप और स्ट्रक्चर जो है वो ये साइटोस्केलेटन जो है वो उसको मेंटेन रखता है। Option D is correct. 57 में कहता है कि which one of the following is a nitrogenous waste product excreted by humans. तो ह्यूमन जो वेस्ट प्रोडक्ट जो है वो एक्सक्रीट करते हैं वो यूरिया होती है। Option A is correct. 58 में कहता है कि which one of the following is a disorder characterized by the abnormal increase in the number of white blood cells and it is often associated with the cancer. तो abnormal increase in the number of white blood cells को जो है वो ल्यूकीमिया कहते हैं। Option B is correct. 59 में कहते हैं कि what is the function of alveoli in the respiratory system. तो एल्वोलाई बेसिकली ये गैशियस एक्सचेंज में जो है वो इन्वॉल्व होते हैं। Option C is correct. 60 में कहता है कि वायरसेस, तो वायरस जो है ये ऑब्लिगेट इंट्रासेलुलर पैरासाइट्स होते हैं। Option C is correct. 61 में कहता है in Mendelian experiment with pea plant what is the term for the traits that disappeared in the F1 generation and are reappeared in the F2 generation? तो हमारे पास वो ट्रेट्स जो कि F1 जनरेशन में अपीयर हो जाते हैं उनको हम लोग डोमिनेंट ट्रेट्स कहते हैं, लेकिन वो ट्रेट्स जो कि F1 जनरेशन में अपीयर नहीं होते और सेकंड फीलियल जनरेशन में या F2 जनरेशन में जो है वो अपीयर होते हैं उनको हम लोग जो है वो रिसेसिव ट्रेट्स कहते हैं। So option A is correct. MCQ number 62 में कहता है कि dash me as for me I would be happy to dedicate a few extra hours for the humanitarian cause. Option B is correct. 63 में कहता है कि choose the correct possessive form of the noun. The book belongs to, the book belongs to it. Option B is correct. अब यहाँ पर जो है वो आप लोगों ने एक चीज़ ध्यान में रखनी है कि हमारे पास जब भी हम लोग पोजेसिव फॉर्म यूज़ करते हैं तो उसमें हम लोग एपोस्ट्रॉफी जो है वो यूज़ नहीं करते, ठीक है। सो ऑप्शन ए और सी तो बिल्कुल गलत हो गया ना। पीछे हमारे पास बी और डी बच जाते हैं। अब डी जो है वो हम लोग उस केस में यूज़ करते हैं जब हमारे पास जो है वो इस डैश के बाद आगे कुछ और वर्ड भी होता। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ पे डैश के बाद ऑनर का लफ्ज़ होता तो हम लोग फिर कहते हैं कि इट्स ऑनर, लेकिन डैश के बाद आगे कुछ नहीं है तो इसलिए हमारे पास ऑप्शन बी जो है वो करेक्ट होगा। 64 में कहता है कि are we dash to leave on vacation, are we already, ठीक है, ऑलरेडी, ऑप्शन डी वाला। 65 में कहता है कि he is very careful, he dash his childrens, he does not allow his childrens to drive his car in the rush hour traffic. Option A is correct. 66 में कहता है the coach insistence on fitness has become dash obsessive, ठीक है, become obsessive, he yells at the players all the time. Option C is correct. 67 में कहता है कि what literary term is used to describe a figure of speech where the contradictory terms appear in conjunction, तो उसे हम लोग जो है वो ऑक्सीमोरॉन कहते हैं। Option D is correct. Next MCQ number 68 में कहता है कि what is the meaning of idiom break a leg. Break a leg एक ईडियम है जिसका मतलब होता है good luck. Option C is correct. 69 में कहता है कि what is the antonym for generous, तो जेनरस का एंटोनम जो है वो स्टिंगी होता है। Option B is correct. अब मोस्टली स्टूडेंट्स ने ऑप्शन डी लगाया होगा और वो कमेंट्स में मुझे बताएंगे कि इसमें ऑप्शन डी आता है, नहीं, इसमें ऑप्शन बी जो है वो एक एग्जैक्ट ऑप्शन है, ठीक है, स्टिंगी। नेक्स्ट 70 में कहता है कि which of the following is the synonym for exquisite, तो एक्विसाइट का सिनोनिम जो है वो ब्यूटीफुल होता है। Option A is correct. Next 71 में कहता है कि who was the founder of All India Muslim League who late played a crucial role in the creation of Pakistan, तो मोहम्मद अली जिन्ना जो है वो फाउंडर थे ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के। Option A is correct. 72 में कहता है कि when did Pakistan become the member of United Nation, तो पाकिस्तान जो है वो 30 सितंबर 1947 को जो है वो अक़वाम मुत्तहिदा का जो है वो मेंबर बना था। Option A is correct.
सेवेंटी में कहता है कि when did Pakistan become a nuclear power, तो पाकिस्तान जो है वो twenty eighth of May nineteen ninety eight को जो है वो न्यूक्लियर पावर जो है वो बन चुका था। Option B is correct. Seventy four में कहता है mass of two moles of sodium hydroxide will be. अब मैस फाइंड करना है तो वो मोल्स वाला फार्मूला हम लोग यूज़ करें कि number of moles is equal to mass in gram divided by molar mass. अब मोल्स भी गिवन है, मोलर मैस हमें पता है सोडियम हाइड्रोक्साइड का, तो हम लोग ईजिली मैस को कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, जस्ट सिंपल आप लोगों ने क्या करना है कि इक्वेशन को अरेंज करना है। मोलर मैस इस साइड पे अगर डिवाइड हो रहा है तो दूसरी तरफ जाकर वो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो हमारे पास ओवरऑल जो मैस का फॉर्मूला बन जाएगा, mass is equal to number of moles multiply molar mass. ठीक है, so two multiply molar mass of sodium hydroxide which is forty, so हम लोग फोर्टी को टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास एटी ग्राम्स जो है वो आ जाएगा, which is your option D. Seventy five में कहता है कि which one has the strongest bonding in solid state. तो सोडियम क्लोराइड जो है वो इसमें जो है वो स्ट्रॉन्गेस्ट बॉन्डिंग होती है इसकी सॉलिड स्टेट में, option D is correct. Seventy six में कहता है कि molten N A C L conducts electricity due to the presence of. तो सोडियम क्लोराइड जो है वो मोल्टन स्टेट में जो है वो इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट करता है क्योंकि इसमें फ्री आयंस होते हैं। Option C is correct. Seventy seven में कहता है radioactive isotope of hydrogen is. तो जो आप लोगों के पास ट्रिटियम है इसको जो है वो रेडियो एक्टिव आइसोटोप जो है वो कंसिडर किया जाता है हाइड्रोजन का, क्योंकि ये हमारे पास इमिट करता है लो एनर्जी बीटा पार्टिकल्स को। ठीक है, बाकी इसमें एक प्रोटॉन होता है, दो न्यूट्रॉन्स होते हैं। So option A is correct. Seventy eight में कहते हैं कि which one of the following is a pure substance. यहाँ पर हमारे पास सी वाटर और टैप वाटर प्योर सब्सटेंस तो नहीं है क्योंकि इसमें कुछ ना कुछ इम्प्योरिटीज़, कुछ ना कुछ बाकी पार्टिकल्स जो है वो होते हैं। ऑप्शन बी में ब्रास लिखा हुआ है, ब्रास भी हमारे पास एक अलाय है और इसमें जो है वो ये दो चीज़ों के मिक्सचर से मिलकर बनता है। लेकिन ग्रेफाइट जो है वो ये प्योर मैटर है या प्योर सब्सटेंस है क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ कार्बन होता है। So option D is correct. Seventy nine में कहते हैं कि कोवेलेंट नेटवर्क क्रिस्टल्स है। तो हमारे पास जो कोवेलेंट क्रिस्टल्स होते हैं इनका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो हायर होता है मॉलिक्यूलर क्रिस्टल से। So option A is correct. Eighty में कहते हैं कि molecular mass of the water eighteen grams mean. तो वाटर uh, का जो मॉलिक्यूलर मैस है एटीन ग्राम्स, ये वो इसका मतलब क्या है कि इसमें हमारे पास एक ग्राम मॉलिक्यूल है वाटर का। Option B is correct. Next eighty one में कहते हैं कि one mole of carbon dioxide contain. तो हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड के एक मोल में जो है वो six point zero two three into ten की power twenty three atoms of carbon होते हैं। ठीक है, ऑप्शन सी इज़ करेक्ट। और हाँ, अगर हमारे पास ऑप्शन ए में जो है वो साथ में two multiply six point zero two three multiply ten की पावर ट्वेंटी थ्री मैंशन होता, फिर हम लोग कहते हैं कि ऑप्शन ए भी करेक्ट है, क्योंकि हमारे पास देखो कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीजन के दो एटम्स होते हैं ना और कार्बन का वन है। सो दैट इज़ वाई हम लोगों ने बोला कि option C is correct. Next eighty two में कहते हैं the number of moles of carbon dioxide which contain sixteen gram of oxygen is. तो आप लोगों ने जो है वो just simple number of moles find करने हैं। ठीक है, ग्राम्स आपको गिवन है, आप लोगों ने मोलर मैस जो है वो पुट करना है। अब देखो उसने मोलर मैस और उसने बोला कि सिक्सटीन ग्राम ऑक्सीजन, So that is so that is why हम लोग जो है वो मोलर मास को जो है वो सिर्फ 32 कंसिडर करेंगे। So 16 divided by 32 is equal to 0.5, option B is correct. Next MCQ number 83 में कहता है कि एवोगेड्रोस नंबर में रिप्रेजेंट। तो एवोगेड्रोस नंबर जो है वो नंबर ऑफ पार्टिकल्स को रिप्रेजेंट करता है, option B is correct. 84 में कहता है कि which one of the following is an inorganic fertilizer. तो हमारे पास जो है मेनोर और यूरिया जो है वो ये ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर्स हैं, जबकि अमोनियम नाइट्रेट जो है वो ये इनऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है। So option C is correct. 85 में कहता है कि diameter of an atom is in the order of. तो एटम का डायमीटर जो है वो 0.2 नैनोमीटर होता है। So option C is correct. 86 में कहता है कि बायोकैटालिटिकल प्रोटीन्स आर। तो हमारे पास जो एंजाइम्स होते हैं ना वो बायोकैटालिटिकल प्रोटीन्स होते हैं, option A is correct. 87 में कहता है कि inner transition elements are called. तो इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स हमारे पास लैंथेनाइड्स भी आ जाते हैं और एक्टिनाइड्स भी आ जाते हैं, और इन्हीं को हम लोग जो है वो रेयर अर्थ मेटल्स भी कहते हैं। So that is why option D is correct, all of these. 88 में कहता है कि which one of the following can not exist in solution. जो हमारे पास हाइड्रोजन है एच पॉजिटिव, ये सॉल्यूशन में जो है वो एग्जिस्ट नहीं कर सकता। क्यों एग्जिस्ट नहीं कर सकता? इसकी रीज़न ये है कि हमारे पास ये एक तो हाईली रिएक्टिव होता है और हमारे पास ये रेडियली कंबाइन कर जाता है बाकी स्पीशीज़ के साथ। सो दैट इज़ वाई हमारे पास ये एग्जिस्ट नहीं कर सकता in solution. Option B is correct. 89 में कहते हैं कि among halogens the lowest boiling point is of. तो फ्लोरीन का हमारे पास है वो बॉइलिंग पॉइंट जो है वो लोएस्ट होता है, क्योंकि डाउन द ग्रुप हमारे पास बॉइलिंग पॉइंट इंक्रीज करता है। तो फ्लोरीन हमारे पास फर्स्ट नंबर है हेलोजेंस का, सो दैट इज़ वाई इसका बॉइलिंग पॉइंट भी जो है वो लोएस्ट होगा। Option A is correct. Next MCQ number 90 में कहता है कि iodine is solid due to. Iodine जो है वो ये सॉलिड होता है क्योंकि इसमें हमारे पास स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्ड होता है, ठीक है, option A is correct. 91 में कहता है कि which one of the following is not a fatty acid. तो हमारे पास जो फथैलिक एसिड होता है वो फैटी एसिड नहीं है, ठीक है, basically it is aromatic dicarboxylic acid है ये। So option C is correct. 92 में कहते हैं the formula of the, uh, palmitic acid is. तो पल्मेटिक एसिड का फार्मूला जो है वो C sixteen H H thirty two and C double O H होता है। Option C is correct. 93 में कहता है कि which one of the following is not an amino acid. तो हमारे पास लैक्टिक एसिड जो है वो ये अमाइनो एसिड नहीं होता, ठीक है, बाकी ये जो ऑप्शन लगे ना ये अमाइनो एसिड्स हैं। So option B is correct. 94 में कहता है कि reaction at anode is called. तो एनोड पर जो है वो ऑक्सीडेशन रिएक्शन होता है। Option A is correct. आप लोगों ने नोट किया होगा कि केमिस्ट्री के भी काफ़ी ज़्यादा जो है वो एम सी क्यूज है वो प्रैक्टिस टेस्ट के साथ मैच कर रहे हैं, ठीक है। ये वो स्टूडेंट्स बता सकेंगे जिन्होंने स्टार्टिंग से हमें फॉलो किया था, ठीक है। बाकी एम सी क्यू नंबर 95 में कहता है कि which one of the following is not a macromolecule.
हमारे पास यहाँ पर हीमोग्लोबिन, माल्टोज, इंसुलिन के मैक्रो मालिक्यूल्स हैं, जबकि जो थायरोक्सिन है it is a micro molecule. So option A is correct. 96 में कहते हैं कि among halogens the rare element is, तो हेलोजन में हमारे पास जो रेयर एलिमेंट है वो एस्टाटीन है, option C is correct. 97 में कहते हैं कि melting point and boiling point up to the middle of three D series, तो थ्री डी सीरीज़ के मिडिल तक हमारे पास melting point and boiling point जो है वो इंक्रीज़ करता है। ये एमसीक्यू मैंने आप लोगों को प्रैक्टिस टेस्ट में एज इट इज़ दिया था कि हमारे पास ये इंक्रीज़ करता है, फिर आगे जाकर वो डिक्रीज़ हो जाता है, ठीक है। Option A is correct. 98 में कहते हैं कि hydrocarbons which burns with smoky flames are called, तो उन्हें हम लोग जो है वो एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स कहते हैं। Option C is correct in MCQ number 98। 99 में कहते हैं कि when one hydrogen atom of an alkane is removed with one bonding electron, तो उसे हम लोग जो है वो अल्काइल रेडिकल कहते हैं। Option B is correct. 100 में कहते हैं कि which one has the lowest density at room temperature, तो हमारे पास जो नियॉन होता है इसकी डेंसिटी जो है वो लोएस्ट होती है रूम टेम्परेचर पर। So option A is correct. So ये तो आप लोगों के पास KMUCAT Test 3। उम्मीद है कि आप लोगों ने जो है वो काफ़ी कुछ सीखा भी होगा, और स्पेशली वो स्टूडेंट जो कि अपनी कीज चेक कर रहे थे, उम्मीद है कि उनके भी अच्छे स्कोर आए होंगे। बाकी अपने मार्क्स ज़रूर कमेंट सेक्शन के अंदर बताएं ताकि हमें पता चल सके कि लाइक आप लोगों ने कितना कितना स्कोर किया है। और last but not the least, अगर कोई एमसीक्यू गलत है तो आप लोग कमेंट्स में बता दिया करो, लेकिन बताने से पहले उसको आप खुद जो है वो कंफर्म कर लिया करो, ठीक है। अगर हाँ हमसे कोई मिस्टेक होती है तो फिर मैं उस कमेंट को पिन कर लेता हूँ, ठीक है, ताकि बाकी स्टूडेंट्स भी जो है वो उस आंसर को जो है वो देख सकें और टैली कर सकें, ठीक है। सो कोई भी क्वेश्चन है इसके अलावा तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। Thank you.